तो वहीं केंद्री काबिनेट की आज होने वाली एम बैठक में संसद का बजट सत्र बुलाने पर मोहर लग सकती है सूत्रों की माने तो सरकार का बजट सत्र करीब एक महीने तक चल सकता है अभी तक जो खबरे सामने आई हैं उसके मुताबिक संसद का बजट 7 जुलाई से लेकर 6 अगस्त के बीच चलने की संभावना है केंद्रिय मंत्री मंडल संसद सतर के कारकरम को अंतिम रुप देने पर अपनी बैठक में विचार विमर्श कर सकता है संसद का बजट 7 जुलाई से शुरू हो सकता है जिसके करीब एक महा तक चलने की संभावना है इस बाबत बुद्वार को मंत्री मंडल की बैठक में अंतिम ने लिया जाएगा सुत्रों ने बताया कि संसद का बजट 7 जुलाई से लेकर 6 अगस्त तक चलेगा के इंद्रिय मंत्री मंडल संसद सत्र के कारेकरम को अंतिम रूप देने पर आज अपनी बैठक में विचार विमन अर्ष कर सकता है सत्र की शुरू आज 7 जुलाई को आर्थिक सर्वेक्शन के साथ शुरू होगी 8 जुलाई को रेल बजट और 10 जुलाई को आम बजट पेश किया जा सकता है दोनों ही बजट को जुलाई अंत तक संसद की मंजूरी दिल्वाना ज़रूरी है क्योंकि लोकसबदवारपार इतले खानुदान की अवधी जुलाई अंत तक समाप्थ हो जाए